जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, काफ़ी ऐसी कमेंट्स आ रही हैं कि इस पर उपाय बताया जाए कि यदि कोई व्यक्ति किसी का पैसा ले गया है, खून पसीने की यदि कमाई ले गया है, तो उस पर उपाय बताया जाए कि क्या ऐसा उपाय करें कि बिना लड़ाई झगड़े के सामने वाला पैसा लौटा करके जाए। तो इस पर मैंने काफ़ी उपाय बताए हैं, लेकिन आज मैं एक और उपाय बताने जा रहा हूं कि इस उपाय को करने से व्यक्ति बिना कुछ कहे आपके आपको पैसा लौटा करके जाएगा। काफ़ी ऐसे उपाय हैं कि जिनको यदि व्यक्ति करता है तो सामने वाला व्यक्ति बिना कुछ कहे, बिना आपके पैसा मांगे आपको सामने से आकर के पैसा लौटा करके जाता है। तो दोस्तों, ऐसा ही एक उपाय आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ। बहुत ही सरल उपाय है, कोई भी व्यक्ति इसको बड़े ही आसानी से कर सकता है। तो यदि आपका भी कहीं पैसा डूबा है, कोई व्यक्ति आपका पैसा लेकर के चला गया है, ऐसी जगह चला गया है बहुत दूर, आपकी पहुंच से दूर, या व्यक्ति आपको जवाब ही नहीं दे रहा है, तो इस उपाय को करें। सच माने इस उपाय को करते ही सामने वाला व्यक्ति आपको हाथ जोड़कर पैसे लौटा करके जाएगा। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिनके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तंत्र मंत्र टोने टोटके के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं, अंक शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, व्रत, त्यौहार, पूजा विधि, इन सभी के बारे में भी समय समय पर जानकारी प्रदान करते रहते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी हम इसी चैनल के माध्यम से इसी तरह की जानकारी आपको देते रहेंगे। हाँ तो दोस्तों, आज मैं जो आपको उपाय बताने जा रहा हूँ, इस उपाय से यदि आपका पैसा कहीं दब गया है, किसी ने ले लिया है, या ऐसी कोई चीज़ है जैसे कोई चीज़ कोर्ट कचहरी के विवाद में पड़ गई है, आपका कहीं सरकारी जगह पर पैसा फंस गया है, तो वो पैसा भी इस उपाय को करने से लौट करके आ जाएगा। आपको करना क्या है, कभी भी आप इसको उपाय को कर सकते हैं, इसमें किसी भी दिन का बाध्य नहीं है, लेकिन इस उपाय को आपको करना है रात्रि के समय जब आप सोने के लिए जा रहे हैं उस समय करना है, गुप्त रीति से करना है इस उपाय को। जब आप सोने के लिए जा रहे हैं तो आपको करना क्या है, एक सिंदूर की डिब्बी, जो केसरी रंग का सिंदूर आता है, उसकी डिब्बी में आपके घर के जो मुख्य दरवाज़ा है, जो आपके घर का जो मुख्य गेट है, इसमें जो आप ताला लगाते हैं, इसकी चाबी को आपको उसमें रख करके इस डिब्बी को आपको छुपा देना है। छुपा देना है इन द सेंस के सवेरे तक इस डिब्बी को कोई भी व्यक्ति देखे या छुए नहीं।
इस तरह से आपको इस डिब्बी को अपने ही घर में रख देना है। अगले दिन सवेरे इस क्रिया को आपको सूर्योदय के पहले करना है। अगले दिन सवेरे जब आप उठते हैं तो सूर्योदय के पूर्व स्नान करने के पश्चात आपको करना क्या है कि उसी चाबी से, जो आपने चाबी उस सिंदूर की डिबिया में रखी है, उसी चाबी से एक सफ़ेद कागज़ पर सामने वाले व्यक्ति का नाम, यदि सरकारी किसी जगह पर पैसा दबा है, फंसा है, तो सरकार इस तरह से आपको लिखना है। जितनी रकम है वह रकम आपको उसके नीचे लिखनी है, चाबी से लिखनी है और वो जो सिंदूर था उसी सिंदूर से आपको लिखनी है। ये जो रकम आपको, इसके लिए आप इसमें कोई भी तेल मिला लें, सरसों का तेल मिला करके सिंदूर में आप चाबी से इस रकम को लिख लें और सामने वाले व्यक्ति का नाम लिख लें। अब ये लिखने के बाद तुरंत ही आप इसको नज़दीक के किसी भी हनुमान मंदिर में ले जाएं। हनुमान जी के मंदिर में आप इसको हनुमान जी के सामने रख दें और इसके ऊपर एक लड्डू रख दें और हनुमान जी से प्रार्थना करें कि आपका ये जो कोई भी पैसा है इस इस तरीके से फंस गया है और आपको इसकी बहुत आवश्यकता है और यदि ये पैसा आपको समय सर मिल जाता है तो आप ये जो भी आपको पैसा मिलेगा इसका 10% आप प्रसाद चढ़ा देंगे, किसी ज़रूरतमंद को दे देंगे, दान कर देंगे इत्यादि पुण्य के कार्य में आप खर्च करेंगे। दोस्तों, ये इतना सटीक उपाय है कि इस उपाय को करने से बिना कुछ कहे सामने वाले के मन में इस तरह के परिवर्तन आने लग जाएंगे कि वो खुद ब खुद चलकर आपको आकर आपके पैसे लौटा करके जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।